जान जाती है तो जाए, लेकिन copyright claim कभी ना आए, ये हर यूट्यूबर का ख्वाब है। Copyright आ गया है, अब इस copyright को ख़त्म कैसे करोगे और आइंदा के आने वाले वक्त में copyright से कैसे बचोगे, ये सब आपको जानने को मिलेगा इस video के अंदर और भी बहुत कुछ जानने को मिलेगा, इसलिए जल्दी से सब्सक्राइब करो और पूरी video को एंड तक देखना। अब एक ऐसी video है जिसके अंदर आपकी आवाज़ नहीं है, आपकी वीडियोस नहीं है, आपकी कोई फ़ोटो नहीं है, तो आप दूसरे की video use तो कर सकते हो, लेकिन इसमें थोड़ी सी कंडीशंस भी अप्लाई होती हैं, जिनमें से दो कंडीशन तो ये है कि उनका कंटेंट जो है वो कम होना चाहिए और आपका ज़्यादा होना चाहिए, और दूसरी चीज़ ये है कि उनके पास
Creative Commons license.
होना चाहिए जो कि उनकी video के ऊपर होगा, जो कि मैं आपको बता दूंगी कि क्या है, और अगर आप जानना चाहो तो आई बटन पे क्लिक कर सकते हो, लेकिन कुछ दिन के बाद। अच्छा, अगर उनके पास youtube नहीं है और उन्होंने अपनी video को जो है copyright फ्री नहीं रखा हुआ, तो फिर तो पक्का आपकी video के ऊपर copyright claim आएगा ही आएगा।
Creative Commons
अब ऐसा भी नहीं है कि जिसने youtube लाइसेंस दे रखा है तो उसकी आप पूरी की पूरी video उठा के जो है वो कॉपी पेस्ट कर दो। एक रास्ता ये भी है कि आप अलग-अलग लोगों की copyright फ्री वीडियोस को उठाओ, उनको एडिट करो और फिर आप पोस्ट कर दो, ताकि youtube के एल्गोरिथम को समझ ही ना आए कि आपने किसी और की video को पोस्ट किया है। यहाँ पर मैं एक एग्जांपल देती हूँ। हाल ही में मैंने हैरी पॉटर की एक video अपलोड की थी, जो कि ऑब्वियसली मैंने कहीं ना कहीं से देखी थी और देख के उसके अंदर मैंने अपना कुछ, अ, जो है वो चीज़ें डाली और उसको मैंने अपलोड कर दी। उसके ऊपर कोई copyright claim नहीं है, जो कि आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। और उसके अलावा आपको ये भी नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पर दो वीडियोज़ हैं, एक तो मेरी है और एक जो है वो किसी और की है। अब जो मैंने अपनी video का आइडिया लिया था ना, ये इस चैनल से लिया था और इन दोनों वीडियोज़ के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप जाओ और वहाँ पर आपको साफ-साफ नज़र आ जाएगा कि किस तरह से आप youtube के एल्गोरिथम को मैनिपुलेट कर सकते हो कि उसको पता ही ना चले कि आपने किसी और की video उठाई हुई है। वैसे ऐसे कंटेंट और ऐसे चैनल्स जो हैं वो बहुत कम ही चलते हैं, वो पहले या बाद में डीमोनेटाइज हो जाते हैं या फिर स्टार्टिंग ही से कभी भी मोनेटाइज नहीं होते हैं, जिसके अंदर आपका कम अज़ कम भी 80% तक हिस्सा नहीं होता। मोस्ट ऑफ द वीडियोस किसी और की होती है, ऑडियोज़ किसी और की होती हैं और आपका कोई, आ, जो है वो पार्टिसिपेशन नहीं होती है आपकी वीडियोस के अंदर, तो, आ, जो है वो आपकी video जो है वो डीमोनेटाइज हो जाती है। अच्छा, इसका ये मतलब नहीं है कि आप अपना लाजमी फेस शो करवाओ या लाजमी है कि आपने अगर फेस शो करवा दिया तो अपनी आवाज़ भी दिखाओ, ठीक है। आप दोनों में से कोई एक चीज़ को अपना मोटिव रख लो या अपना, आ, जो है फेस दिखा लो या अपनी आवाज़ शो करवा लो, नहीं तो अपने हाथ वगैरह या कोई अपने आर्ट या कोई अपनी, आ, कुकिंग की video, मतलब इस तरह से कुछ ना कुछ अपना शो करवाओ, ताकि, आ, जो है जो you-, youtube भी है उसको पता चले कि नहीं ये बंदा अपना कुछ अंदर डाल रहा है, चाहे इसकी बाका चाहे इसकी बाकी जो ऑडियो वगैरह है वो किसी और की ही है। वैसे एक सोल्यूशन तो ये भी है कि अगर आपको किसी और का कंटेंट यूज़ करना ही है तो किसी एक की वीडियो को उठा के डाउनलोड करके कॉपी पेस्ट मत कर दो, बल्कि अलग-अलग लोगों की वीडियोस को उठा के इस तरह से एडिट करो कि वो बहुत अच्छे से लगे कि वो आपकी अपनी वीडियो है। और जब आप कोई ऐसी video उठा रहे होगे जिसके ऊपर आपको कंफर्म है कि इसके ऊपर copyright claim आ सकता है या शायद आ जाएगा, तो फिर सेवन सेकंड वाला रूल फॉलो करो। लाइक अगर आप किसी की भी कोई भी video या ऑडियो सेवन सेकंड्स के लिए उठा लेते हो तो उस पर आपको copyright claim नहीं आता है। लेकिन केयरफुल रहें फिर भी, क्योंकि ऐसे कंटेंट से जो कि आपका अपना नहीं है, चैनल जो है सस्पेंड हो जाता है, उसके ऊपर स्ट्राइक आ जाती है, डिलीट हो जाता है, या चैनल को बहुत ज़्यादा मोनेटाइजेशन के दौरान इशू आ जाते हैं। अच्छा, अगर आपको किसी चीज़ पे copyright claim आ ही गया है तो अब इसके दो रास्ते हैं। आप उसको डिलीट किए बिना अपना वॉच टाइम और अपने व्यूज़ जो है वो रख सकते हो। जस्ट एक काम कर दो कि उसके अंदर एडिटिंग कर दो और वो हिस्सा जो है उसको ब्लर कर दो। और अगर आपको नहीं पता कि उसको ब्लर कैसे करते हैं तो यहाँ पर आई बटन के अंदर जो है वो video होगी और इस video के लास्ट के ऊपर भी आपको वो video मिल जाएगी जो कि आपको ये सिखाएगी कि आपने किस तरह से youtube की एडिटिंग करनी है अपनी video के अंदर copyright वाले हिस्से को ब्लर करने के लिए। इसके अलावा बहुत सारे चैनल हैं जो मूवीज़ के रिव्यूज़ और एक्सप्लेनेशंस करते हैं, तो ऐसे चैनल्स जो हैं वो लाजमी अपने चैनल के अंदर Disclaimer यूज़ करें। Disclaimer मैं भी यूज़ करती हूँ जस्ट फॉर सिक्योरिटी, तो आप जो है आप भी यूज़ कर सकते हैं Disclaimer. और अगर आपको नहीं पता कि क्या होता है तो मेरे video के नीचे जाओ, वहाँ पर आपको Disclaimer लिखा हुआ नज़र आ जाएगा, उसको कॉपी कर लो और उसको youtube के अंदर, अगर तो आपके पास लैपटॉप या पीसी है तो youtube के अंदर जो है उसको डिस्क्रिप्शन में अपलोड के ऑप्शन में जाके वहीं के ऊपर जो है रख के सेव कर लो। इस तरह आप जब भी अपने लैपटॉप या कंप्यूटर से video अपलोड करोगे तो Disclaimer आपको हर बार लिखना नहीं पड़ेगा, वो ऑलरेडी उसके video के अंदर ऑटोमेटिकली अटैच हो जाएगा। अब आप पूछोगे कि ऐसी वेबसाइट या ऐसी जगहें कौन सी जहां हम copyright फ्री चीज़ें ले सकते हैं। सब कुछ इसी video में देखोगे क्या? सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो। ये video मैं लाजमी लेके आऊँगी और इस वीक I think so मैं काफ़ी ज़्यादा कंटेंट बनाने वाली हूँ copyright को लेके और इस चीज़ को लेके कि आपने अगर अपनी video या ऑडियो यूज़ नहीं करनी है या अभी आप शर्मा रहे हो या अभी फैमिली में इतना ज़्यादा आप हाइप नहीं क्रिएट करना चाह रहे और छुप छुप के थोड़ा काम करना चाह रहे हो, तो ऐसी वेबसाइट कौन सी और ऐसी जगह कौन सी जहाँ से आप फ्री कंटेंट जो है उसको उठा के वीडियोस के अंदर डाल सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ। अल्लाह हाफिज़।